नक्सली मुक्त हुआ पंचभूर झरना, पर्यटकों की लगी भीड़। जमुई में SSB जवानों ने दो साल चलाया सर्च ऑपरेशन, झाड़ियों को काटकर बनाया गया रास्ता। बिहार, झारखंड सीमा रेखा पर जमुई ज़िले के खैरा प्रखंड का पंचभूर झरना नक्सलियों से बिल्कुल मुक्त हो चुका है। नक्सलियों के कब्जे में रहने वाले इस झरने में अब पर्यटकों की भीड़ उमड़ने लगी है। बिहार झारखंड सीमा रेखा से सटे होने के कारण उक्त इलाके को नक्सलियों का गढ़ माना जाता था। बिहार झारखंड में कोई भी नक्सली घटना होती थी तो नक्सली इस इलाके में अपना सुरक्षित ठिकाना बनाकर बड़ी घटना को अंजाम देते थे। नक्सलियों का गढ़ होने के कारण इस इलाके में पर्यटकों का आवागमन नहीं होता था। विगत दो सालों से केंद्रीय सुरक्षा बलों द्वारा लगातार इस इलाके में नक्सलियों के खिलाफ विशेष छापेमारी अभियान चलाया जा रहा था। इस दौरान कई नक्सलियों को मुठभेड़ में मारा गया तो कई नक्सलियों को आत्मसमर्पण करने पर मजबूर कर दिया गया। कुछ नक्सली जो पुलिस को चकमा देकर फरार चल रहे थे, उन लोगों को सुरक्षा बलों ने हथियार के साथ गिरफ़्तार कर लिया था। सोलहवीं वाहिनी SSB के जवानों द्वारा सर्च अभियान चलाया जा रहा था, जिसमें नवादा ज़िले के ककोलत झरने से भी बेहतर झरना पंचभूर गाँव के जंगली इलाके में मिला। SSB जवानों ने झरने तक लोगों को पहुँचाने के लिए जंगली इलाकों की झाड़ियों को काटकर रास्ता बनाया। इसके बाद झरने में अब प्रत्येक दिन पर्यटकों की भीड़ उमड़ रही है। जवानों द्वारा बेहतर व्यवस्था भी उपलब्ध कराई गई है, ताकि यहां पहुँचने वाले पर्यटकों को किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो। सुरक्षा व्यवस्था भी मुहैया कराई जा रही है। खैरा थानाध्यक्ष दुर्गेश दीपक ने बताया कि पहले ये इलाका नक्सलियों का गढ़ माना जाता था, लेकिन लगातार सुरक्षा बलों द्वारा की गई कार्रवाई में अब नक्सली बैकफुट पर हैं।